जब जब समाजवादी पार्टी की बात होती है तो कई बड़े नामों की चर्चा होती है जैसे मुलायम सिंग यादव, अखिलेश यादव, अमर सिंग, डिम्पल यादव इन सब की चर्चा होनी लाजमी है अमर सिंग और मुलायम की बीच कैसे रिष्टे थे? किसी से छिपा नहीं है लेकिन आज हम आपको एक ऐसा वाक्या बताने जा रही है जिसे सुनकर आप हैरान रह जाएंगे अमर सिंग समाजवादी पार्टी के, उनके नेताओं के मुलायम परिवार के बेहद करी भी माने जाते रही है अलकि वो अब हमारे बीच नहीं है लेकिन उनकी चर्चा आज हम इसले कर रही है क्योंकि आज हम आपको डिमपल यादव से जुड़ा एक ऐसा किस्सा बताएंगे जो आपको हैरान करेगा डिमपल यादव यू तो अमर सिंग को अपने ससूर की तरह पूझती थी लेकिन फिर एक वाक्या ऐसा घटा कि अमर सिंग से डिमपल यादव भी चड़ गई अखिलेश यादव भी चड़ गए और जब अमर सिंग टीवी पर कुछ बोलते थे तो डिमपल यादव बंद कर दिया करती थी तीवी को या फिर चानल पलट दिया करती थी अपने बच्चों को भी वो अमर सिंग के बयान को सुनने नहीं दिया करती थी अब ऐसा क्या हुआ कि डिमपल यादव जिसे ससूर के तोर पर पूझती थी उनसे इतनी खफा हो गई ये आज हम आपको बताएंगे दरसल सपा से बाहर होने के बाद अमर सिंग खुल कर अखिलेश यादव की और मुलायम परिवार की बुराई करने लगे उन पर निशाना सादने लगे उनको लेकर नए-नए खुलासे करने लगे जिसके बाद ये बात डिमपल यादव को बहुत ज्यादा चुब गई उनको लगा कि जब तक वो परिवार के सदस्य थे जब तक कोई मन मुटाव नहीं था तब तक तो सारी चीज़े ठीक थी जैसे ही अलगा हुआ वो किस तरीके से बयान बाजी कर रही है ये चीज़े गलत है इसका खुलासा एक बार हुआ भी था जब अखिलेश यादव और डिमपल यादव पूरी तरीके से अमर सिंग के विरोध में नजर आए थे खुद ये बात सामने आई थी निकल कर कि डिमपल यादव चैनल पलट देती हैं अगर अमर सिंग टीवी पर कुछ बोलते हुए नजर आ जाते थे तो चाहिए वो मुलायम के बारे में बात कर रहे हो उनके परिवार के बारे में बात कर रहे हो या फिर ना कर रही हो इतना ही नहीं डिमपल अपने बच्चों को भी कभी अमर सिंग का बयान सुने नहीं दिया करती थी ताकि उन पर कोई नेगेटिव असर ना पड़े ऐसे में कई बार इसका मजाग भी उड़ता है कई बार समाजवादी पार्टी को लेकर अखिलेश यादफ को लेकर ये कहा जाता है कि ना ही मुलायम से रिष्टे संभले और ना ही अखिलेश संभाल पा रही है लेकिन ये इतिहास में, इतिहास के पन्नों में दर्ज है कि अमर सिंग का एक बहुत ज्यादा रुत्बा था मुलाइम परिवार में लेकिन एक वक्त के बाद ऐसा मनमुटाब हुआ कि पूरी खबर आपके सामने ही है आप इस पूरी खबर को लेकर क्या राय रखते हैं कमेंट बॉक्स में जबूत करें